सब्सक्राइब कर रहा है ठाहिए कि जब्तर फर्ड जिस्टी का पाट है सिस्टी के पाट बॉन का थर्ड चेफटर रही है विस सामने आपको दिखें रगबंधु तो जाती तथा वर्ट ठाहिए जब्टर और तो जैसे कि पीछे हम लोगों ने देखा था यह हमारा आरंभिक समाज जब हम लोग ज्यादा सो स्लाइज होने लगे और ज्यादा से ज्यादा सुसाइटी डेवलप होने लगे समाज का डिल्लपमेंट का से समाज के डिल्लपमेंट का मतलब के वाल साकारात्मक ने नाकारात्मक विकास भी हो सकता है कि अब समाज में अगर जाती प्रथा आजए तो देखिए अभी हमने पीछले चैप्टर था हम लोग ने क्या पड़ा था च्छेसो इस्वी पूरु से शेसो इस्वी तक के मद्ध का आर्थिक और राजिनितिक जीवन में निक परवगते हैं कि एक सेकंड हाँ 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 तो हमने जो पीछले चैप्टर में किया था इससे पहले वह क्या था छेसो इसी पूरु से शेसो के बीच ने जो आर्थिक और राजिनितिक जीवन में जो परवगते हैं इकनोमिक किस तरह से बदली थी ठीक है और सिंदू वैली सिवलाजेशन के बाद और वैदिक सिवलाजेशन के बाद वैदिक सभेता जो थी उसके बाद किस तरह से परिवर्तन है लेकिन हमने परिवर्तन देखा था क्या आर्थिक या एकनोमिक और राजमितिक या मतलब की पॉलिटिकल जो चेंज हुआ था किस तरह से राजा किस तरह बदले राजी का क्या हुआ प्रसासन लाजी का एड्मिस्टेशन कैसे चलता है हम लोग ने यह देखा लेकिन यहां पर हम लोग केवल सुसाइटी की बाद करेंगे हमने आर्थिक और आर्थिक जीवनें परिवर्तन पिछले अभ्याय में देखा इस चैप्टर में देखना है कि समाज में क्या परिवर्तन हो यह समाज के निर्मान के से चले देखते हैं यहां पर आपको पता है वण यहां पता है कि कुछ परिवर्तनों ने समकालीन समाज पर अपना प्रभाव को अब देखो एक बात तो किलियर है अगर सामाजिक परिवर्तन होगा अगर सोशल चेंज होगा तो उसमें आप यह समझ लो कि चैप्टर थ्री करा रहे हैं सारे बच्चे सुन लिजिए फिस्ट्री पार्ट वन का चैप्टर थ्री अभी स्टार्ट करा है दो मिनट पर आप लोग ध्यान दें तो अगर आर्थी की स्थिति में कोई परिवर्तन है खुद सोचिया अगर लोगों के पास पैसे नहीं होते हैं लोगों की एकनॉमिक कंडिशन या आर्थी की स्थिति अच्छी नहीं होती है तो लोग जो कंज्यूम करते हैं नए-एविलासिता या लग्जिरियस आइटम के पर जो खर्च करते हैं वो चाहिँ होता अगर आर्थी की की स्थिति बदलेगी तो सामाजी की स्थिति नहीं परिवर्तनके अगर अभी किसी पहंदे क्या होता था आपने ददादा जी की जमने पापा जब चोटे रहेंगे आपके हम चोटे थे जब उसकी बात कर रहें तो अगर कोई भी पर्व होगा तो पुआ पूरी जो बनते हैं हम लोगी जो भी मिठाई होगी घर में बनेगा ऐसा तो नहीं था ना कि स्विगी से और जो मेटों से ओडर कर देंगे कि क्या कहते बर्गर आ गया चौमी ना गया पिज्जा आ गया तो यह चेंज का है अगर मां लेजे इन हैंड अभी कैस ना हो तो ऐसा तो कुछ नहीं होगा घर में जो बनेगा हम लोगी से बनवाले हैं तो कहने का मतलब यह है मेरा कि अगर हमारे किसी भी समाज में अगर समाजिक परिवरतन होता है तो नहीं तो अर्थ व्यवस्ता पर सब्सक्राइब तीनों चीज एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड़ हैं और पारस पर एक संबंध हो अब देखें कैसे हैं अगर हम एक्जांपल लें आपको पता कि वन छेत्रों में क्रिसी का विस्तार हुआ था ज्यादा से जैसे जनसंख्य आप बढ़ने लगी तो लोगों ने क्या क्या जंगलों को काट करके वहां पर फार्म बनाने लगे अग्रिकल्सर लैंड और फिल्ड का डेवलप करने लगे जहां रहने वाले लोगों की जीवन सैली में परिवर्तन हुआ अब जो लोग जंगलों पर आधारित कि फॉरेस् जंगलों को साफ करके उन लोगों ने तो उनके लाइफ स्टाइल में भी बहुत सारे जीवन सैली में परिवर्तन हुआ अब देखे क्या हुआ आप खुद सोचो अगर केवल कोई परिशन हंटिंग और गैदिरिंग कर रहा है जो एंसेंट सैम में होता था आधी मानो जो अरली मैं से हम लोग उनकी बात कर रहा है तो इसमें क्या होता था छो प्रकृति से मिल रहा है जो नीचर से मिल रह रहा है उस्के काम से ओर किसी बी तरह की लगजीरियस का कुई मतलब said कि लाइव कशी की तरह की हो हिंए याजन्गल से जानवर मिल रहा है सिकार करे पेट पाल रहे है या ग्यादर कर रहे है फल फूल जो भी नट्स हैं उसको एकठा करके अपना इस्टोर कर लिया जैसे जैसे अगर मालो कभी सर्दी का मौसम ज़्यादा बढ़ गया बर्फ गिरने लगा या वारिस हो गया तो जैनवर नहीं मिले तो उससे कम तो लेकिन जैसे ही एगरिकल्चर होने लगा तो लोगों सब्सक्राइब तो सर्प्लस का अदमी क्या करता है सर्प्लस को कहिना कहीं इंवेश्ट में जिन लोगों के पास सब्सादा करण में लोग क्रिसी के विकास के कारन जो surplus आने लगा, जरूरत से ज़्यादा आना जाने लगा, उसको दे करके लोग सिल्प की चीज़ें खरिदने लगे, आर्टिफाक्ट खरिदने लगे, खरिदने लगे, तो इस तरह से अगर मान लिजी है, जब डिमांड बढ़ेगी, समाज में डिमांड बढ़ने लगे, सिल्प की चीज़ें की, तो सिल्प कारवर्ग भी विक्सित हो गया, प्रफ्ट की चीजे हर आदमी तो बना ने सकता आर्टिस्ट ही तो आर्ट की चीजे बनाएगा न क्राफ्ट की चीजे तो उनका भी एक विकास हो गया साथी सार्थ निसित रूप से जैसा कि अभी हमारा अभी का समय समाज है जो प्रजेंट का हमारी जो सुसाइटी है इसमें भी आपने देखा होगा रीच एंड पूर की जो एक डिफ्रेंस है जो उनके डीच में वो क्रिया आमीर और गरीब का जो अंतर है अभी भी विद्दमान है और उस स दीन टूर्ब से जो पहले क्या था जोब क्रिसी का विकास नहीं हुआ तो समाज में एक जी तरह की लोड़ कि या तो जानवर थे नहीं तो जाता था ज्यादा एक्ष्ट्रा ना जा जाता था जिससे कि वह ज्यादा सिल्फ की चीज़े खरीच सकते थे और अपने लाइव को ज्यादा विलासिता के वस्तुवों पर लगजिरियस आइटेम पर खड़ें उस चीज़ को इन्वेस्ट करते हैं तो जीस तरह से मैंने बोल सब्सक्राइब का एक चीज़ आगे इकनोमिक डिफ्रेंस आगे देखो अधिया हम ग्रंथों का परियोग सावधानी से करें ग्रंथ मतलब की जो भी क्या करते हैं हमारे पास जितने भी तरह के एपिक्स हैं महभारत रमायन और बहुत तरह की जिए उन बातों को अगर बहुत यह ना कौससली अगर हम यूज करें उनके टर्म्स को जो भी हमारे पास समाज का बहुत इसे तरह से समाज में जो भी चीज ट्रेंड में था उस समय आचार विवार लोगों का सभाव कैसा था किस तरह से भार कर देते और सबसे बड़ा बात उनका कस्टम रिवाद इनके उपर इतिहास लिखा जा सकता है अब यहां पर याद रखिए कि आपके स्कूल में हर एकेडमिक्स में स्कूल के टीचर महाभारत और रमायन वाले से कुशन बोज़ेगा और वा गया देखिए हमारे में सबसे बड़ा जो ग्रंथ हैं हमारे सब कॉंटिनेंट में भारती उत्माति वह महाभारत महाभारत से इसमें सबसे बड़ी बात मैं आपको बताओं कि एक लाग से अधिक है इसमें नहीं लिखाओ मैं कुछ अपने तरफ से भी आपको एड़ करूं कि महाभारत को पहले जैसनहिता कहा जाता है बाद में इसका नम महाभारत सब पहले 24,000 स्लोपी महाभारत में लेकिन आगे जा किया और भी ज्यादा विस्तार किया तो इसमें एक लाग से ज्यादा जो कि अभी पूरे दुनिया में इतना बड़ा कोई दी गुरंट नहीं पूरे वर्ल्ड में सबसे बड़ा इसमें देखिए और अलग-अलग तरह की सामाजिक स्ट्रेम मतलब इस सोचल ग्रूप्स जो कि इसमें समाज में कौन सी जाती थी कितनी तरह की जातीयां तो समय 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 mineadiki कि श्कास्ट के समाज में कि या इससवी बातों को अच्छी तरह से बताए गया है इस गरंद की रचना आह forti और 500 बड़, एक हजार साल तक जो लोग भी आते गए जैसे मालीजी है महाभारत है हमारी तो सबसे पहले किसी ने कुछ और लास्ट में 500 इसी पूरू तक इसमें काम हो गया और एक हजार सालों तक यह गरंथ लिखता लिखा जाता रहा इसलिए एक लाग से ज़्यादा स्लोक और इसमें एक खासित हो रहे हैं कि जो महाभारत में जो कहानिया वह महाभारत के समय से महाभारत के मुख कथा दो परिवारों की बीच है यह तो आपको पता ही है कौरव और पंडो इस ग्रंद के मुखे पातर इन समाजिक मांड़न्डों करते हुए दिखाई पड़ते हैं मांड़न्डों कांसरन वह उनकी अवहिलना खेंगित करते हैं देखें और आगे चलते अब एक बात है यहां पर कि महाभारत का समालोचनात्मक संसक्रन का मतलब है ना कि है अगर कुछ गलत है तो उसके बारे दो लेकिन आख करके आपको सम्झाया जा रहत कोई सेकेंड पार्टी अगर एक्स्प्रेंड कर रहे हैं तो हर चीज को इफ और वट देख करके अपना जो भी अनलेटिकल जो एक अनलेटिकल जो एक्स्प्रेशन होगा उस तरह से जैसे मैं समझा रहा हूं कि अब क्या है कि 1999 में प्रसिद्य संस्कृति विद्वान बी ऐस स थांकर के नेत्रित में एक अत्केंत महत्मकांची परियोजना इस्टार्ट में और इन्हों ने महाभारत को पढ़के इसमें से उन चीजों को निकाला इनके टीम में कि जो उस समय की इतिहास के लिए relevant है महाभारत में बहुत सारी चीज़े हैं तो यह देखा गया कि महाभा सकते हैं कि इसमें की उदेंतिया भी होती थी और एक्जिजरेशन की बहुत-बड़ी समस्था थी बढ़ा चल्धा के बातों को रखा है कि अनेक विद्वानों ने महाभारत का सामालों चनात्मिक संस्क्रिट तेयार करने का जिमां उठा है और इसमें देखे क्या हुआ कि विभिंग लीपियों में लिखी गई महाभारत की संस्क्रिट पांडू लिपी पांडू लिपी मतलब समझते हैं आप लोग मैंस्क्रिप्ट जो होता था क्योंकि उस जवाने में आपको पता ही है कि हुक तो होते नहीं पर और नहीं तो कॉपर प्लेट पे किसी भी कि देखिए इसमें जितने भी स्लोक थे महाभारत सबको पढ़ा गया अच्छी तरह से एनलिसिस किया और इसमें से उन्होंने उन स्लोकों का चियन किया जो लगबग सभी पांडू लूपियों में पाए गये थे और उनका प्रकासन 13,000 पेजेस पे 13,000 पेजेस पे अनिक ग जो यह नोंने किया है क्योंकि उस समय बुक तो छपी नहीं थी कोई पब्लिश नहीं हुए तो जो जो पांडू लिपी मिली सबको एक अत्रित करके और उस पे एनलिसिस किया है कि हर पांडू लिपी में जो सेम चीज होगी उनको लेकर एक बुक पब्लिश की और इतनी जो जना कोई से क्या करते हैं पूरा प्रोजेक्ट पूरा करन में 47 एर्स लग जो तुकि इस पूरी परकिरिया में दो बाते भी से सिरुक सुभरकाई पहली कि संस्क्रित कि कई पाठों की अनेक अंसों में समानता थी ठीक है और यह इस बात से भी असपस्ट होता है कि समू ऐधे ग्लेगा संस्क्रित की जिपने भी पार्ट तेयार कि 19000 का माहाभारत के संकलन तयार कि उसमिए के कि व्यात में साथ में संस्क्रित कि रखी ति atti Obviously बासिए ठीक है डूसरी बात माहाभारत का जो भी पब्लिश किया गया मैं अने की छेत्रिये भी देता हैं मतलब प्रोविंशनल डिफ्रेंशियेशन भी सामने आए बता रहे हैं इन डिफ्रेंशेज का जो संकलन या क्या कहते हैं जो एकठा किया गया मुझे पार्ट की पहले बात समानता देखने जितनी भी संस्कृत में पांडू लिपिया थी कई पार्ट में उसमें समने समानता थी आप कस्मीर से ले करके कन्या कुमारी तक चले जाओ ठीक है सब एक ही तरह के बाते कुछ ना कुछ होती है पहले बात लेकिन दूसरी बात क्या थी इन कि एक चेत्र दूसरे चेत्र से कई मामनों में अलग है चेत्रों में या प्रोविंसेज में तो डिफ्रेंस दिखा लेकिन पांडूली प्यों में बात हैं कि एक तरह से देखा जाए तो प्रवेद उन गूर परक्रियाओं के एक सिकनी मैं देख लूँ कि कितना डिफकल्ट हिंदी है आप लोगों को बोलूंगा को फैदा नहीं है कि अब एक बात जो निकल के आती इसमें से जो भी आप लेकिन संस्क्रीट में मैंने स्कीड के तो संस्क्रीट में ब्राम्रेब्रों द्वाराऊ लिए लिखे गए साथ साथ उनिस्वी और विस्वी 19th and 20th century में जो हिस्टोरियन्स तेनों पहली बार सामाजिक इतिहास के मुद्दों का अनुसिलन करते से में इन गरंतों को साथ ही तो और पर समझा उनका विश्वास था कि इन गरंतों में जो कुछ भी लिखा गया है वास्तों में उसी तरह से उस परंपराओं का अध्यन किया इन अध्यनों से असपर्ष्ट हुआ कि आधर समूलक संस्किर गंद आम तवर से अधिकारिक माले जाते थे कि इन आधर्षों को प्रश्णवाच्यक दृष्टी से भी देखा जाता था और यादा कड़ा इनकी अवेलना भी की जब हम इतिहास कि जैसे कहने का मतलब मेरा यह है कि माल लिजी कि संस्क्रीट में पांडूलिपी मैनिस्क्रिट में इसमें सोसाइटी के बारे में बहुत सारी बाते बताएगे इस समाज में चार वर्ग था बरामबन चत्रिय वैसे सुधर बरामबनों का काम यह था चत्री का काम यह था वैसे सुधर का काम में था यह सबता और लोग क्या करेंग विसी को मानके चलेंगे और इसी के आधार पे पूरी की पूरी हम society का जो सुसाइटी हमारी है उसका पुरुरिमार्इमान ता इस ग्रंतों में जो भी समाज के बारे में लिखा गया है इनी संस्क्रित ग्रंतों में एक से लेकिन आगे जा करके जब इस्टोरियन ने सोचा कि नहीं नहीं इस कि अगर उसके बाद क्या कह रहे हैं इस्टोरियन्स ने कि संस्क्रित गंत्वों पर विश्वास नहीं करते हैं अगर हमको उस समय के समाज का सही सही आंकलन करने की सोचल ठ्रैक्टिस थीक है समाज में होता क्या था तो उसके लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा उन्होंने पाली में पाली में जो भी लेंग्वेज और इनके अंदर इन में जो भी एपिक्स थे गरंते उनकी स्टेडी की और तब उनको रियल हिस्ट्री का बहुत सारा पता करें मतलब की इन रियालिटी वाट्ड़ सोचल प्रैक्टिस एग्जिस्टे किस तरह से आस्तित क्या था सामाजिक जो भी गतिविए थी वह आखिर में किस तरह से काम कर एक आम आदमी की लेडिस कीया ओमेंस की ओमेंस की बैकवर कास्ट की फॉर्वर्ड पास्ट की जो भी उसमें की सारा सो साइटी में उनका एक जो भी आप रूतबा कर सकते हैं जो भी इस्टेटर्स था वो किस तरगा था वो उन सारे ग्रंथों को पढ़ें पता चला तो इतिहासकारों ने इस संस्कृत जो था यह संस्कृत एपिक से तो चीजे पढ़ी लेकिन उसको वेरिफाई करने के लिए पाली प्राक्रिप और तमिल भासाओं का भी अध्यन किया और सब लेकर के तब जाकर के भारत के उस समय के 600 इसी पूरु से 600 इसी के बीच में जो सामाजी परिवेस था भारत का उसका निर्माइब आज इतना ही और कल करेंगा करेंगे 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 में यूटूब चैनल जो मेरा है में इस ग्रूप एन लिंक भेज दूंगा आप लोग महां से चाहती पूरे क्लास की वीडियो भी आप लोग देख सकते हैं ओके ठीक आज प्लास इंड करतें